महाराष्ट्र पुलिस ने सलमान खान फायरिंग मामले में लॉरेंस बिश्नोई के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की है। चार्जशीट के मुताबिक बिश्नोई ने Bollywood मेगास्टार को मारने के लिए 25 लाख रुपए की सुपारी दी थी। एनडीटीवी की एक रिपोर्ट के मुताबिक चार्जशीट से पता चलता है कि लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने सलमान खान को मारने की कोशिश में 25 लाख रुपए की सुपारी दी थी। हत्या की साजिश अगस्त 2023 से अप्रैल 2024 के बीच कई महीनों में रची गई थी। चार्जशीट के मुताबिक लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने सिद्धू मूसेवाला की तरह ही सलमान खान को मारने की कोशिश की थी। अभिनेता पर या तो किसी फिल्म की शूटिंग के दौरान या उनके पनवेल फार्महाउस से बाहर निकलते समय हमला करने की योजना थी। 14 अप्रैल को मुंबई के बांद्रा इलाके में गैलेक्सी अपार्टमेंट में सलमान खान के घर के बाहर मोटरसाइकिल सवार दो हमलावरों ने गोलीबारी की और फिर फरार हो गए।
Bollywood सुपरस्टार सलमान.
हमला लॉरेंस बिश्नोई गैंग से कथित तौर पर जुड़े शूटर सागर पाल और विक्की गुप्ता ने किया था। चार्जशीट में पुलिस ने यह भी उल्लेख किया है कि सलमान खान और उनकी गतिविधियों पर नजर रखने के लिए व्यापक निगरानी की गई थी, जिसके कारण गोलीबारी हुई। कथित तौर पर कम से कम 60 से 70 लोगों ने अभिनेता के मुंबई स्थित आवास, पनवेल के फार्महाउस और गोरेगांव फिल्म सिटी में उनकी गतिविधियों पर नजर रखी। लॉरेंस बिश्नोई गिरोह कथित तौर पर हमले के लिए पाकिस्तान से आधुनिक हथियार हासिल करने की कोशिश कर रहा था, जिसमें ए के सैंतालीस, ए के बानवे, एम सोलह राइफल और तुर्की निर्मित जिगाना पिस्तौल शामिल थे।